नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्सप्रेस में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्या शहरी स्वास्ते केंद्र रामनगर करनाल में विश्व कैंसर दिवस मनाया गया इस अवसर पर डॉक्टर मन्जू पाठक एवं डॉक्टर सीमा द्वारा लोगों को कैंसर के बारे में जागरुक किया गया उनके द्वारा कैंसर के कारणों लक्षणों एवं इनके बचाओं के बारे में भी बताया गया आपको बता दे कि इस कैंप में 512 लोगों की जाँच की गई है वही दंत चिकितसक द्वारा सभी लोगों के मुह की जाँच की गई स्टाफ द्वारा सभी लोगों के BP एवं शुगर की जाँच की गई साथ ही महिलाओं की breast एवं cervical cancer की भी जाँच की गई जो की सभी negative पाए गए महिलाओं को breast cancer के लक्षन के बारे में बताया गया इसके साथ ही सभी लोगों को गैर संचारी रोगों के बारे में जाग रुक किया गया एवं इन रोगों के बारे में जानकारी है तू पैंफलेट्स भी बाटे गए इस अवसार पर डॉक्टर मंजू पाठक, उप सिविल सर्जन, NCD, डॉक्टर अनूश शर्मा, SMO, डॉक्टर सीमा चिकित साथिकारी सहीतादी मौझूद रहे आज हमारे यहां पर World Cancer Day celebration है जैसे 4-5 हर साल World Cancer Day के रूप में celebrate किया जाता है NCD का में इसमें जो होता है नोन कमनी केबल डीजी जो बहुत ज़्यादा रिस्क्य होता जा रहा एक्जेंपल BP की वज़े से हाईपर टेंशिन की वज़े से सर्वाइकल कैंसर, breast cancer, ladies में जो होता है औरल कैंसर, इनी सब चीजों के लिए आज हम प्रोपर IEC डिस्परस करवा रहे हैं, हर मरीज की सुगर चेक करा रहे हैं, BP चेक करा रहे हैं, oral examination करा रहे हैं, wire testing करा रहे हैं, self breast examination सिखा रहे हैं, female को, जो feeding mother होती है, यानो जिनको knowledge नहीं होती है कि कोई गांट वाट हो, उनको हर मन्थ में चेक अप के लिए एडवाईज कर, हमारे पास around 80 patient आ चुट है, अभी और आ रहे हैं, हाँ आई रहे हैं, चल रहे हैं, जो हमारे रेजिस्ट्रेशन काउंटर पर हमने हर चीज का मदू में के लिए रखा हुआ है, hypertension के लिए रखा हुआ है, breast cancer के लिए रखा हु हम सर्वाईकल कैंसर का जो एक पैंपलेट है, उसकी slip के साथ अटेज करके देते हैं, ताकि हिंदी में चपुआ हुआ है, ताकि वो घर जा के प्रोपरली पढ़ सके हैं, और हमारी स्टाफ नर्स है, वो प्रोपरली उसको समझाते हैं, उसका एक्जामेनिश हर साल में प्य प्रोपर पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को, लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें, हन्यवारी